हाय दोस्तों, मैं Yuvraj Katare और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Shriram Garage. दोस्तों ये 2018 का मशीन है और इसका ये जो व्हील है, ये बड़ा व्हील इसका जाम हो चुका है, घूम नहीं रहा है। तो या तो इसके प्लेनेटरी गियर टूटे होंगे या बेरिंग गया होगा, तो इसको अभी हम खोल के चेक करने वाले हैं। ये देखिए, और ये देखिए इस तरह से इसको, ये इतना ही हिल रहा है, चालू करने के बाद भी चक्का घूम नहीं रहा है, पूरा जाम हो चुका है, एक साइड का एक ही चक्का घूम रहा है, ये पूरा लॉक हो चुका है। और ये देखिए दोस्तों, इसमें 10 नट बोल्ट दिए हुए हैं व्हील को, तो ये बहुत बढ़िया सिस्टम दिया है, क्योंकि जब इसको 5 बोल्ट रहते थे तो उसमें बोल्ट टूटने का बहुत दिक्कत आती थी और जो डिस्क के होल है वो बड़े हो जाते थे। लेकिन इसमें 10 बोल्ट रहने की वजह से ये बहुत बढ़िया किया है कंपनी ने कि अभी बोल्ट टूटेंगे भी नहीं और डिस्क ख़राब होगी नहीं। पहले जो 5 बोल्ट वाली जो डिस्क है वो बहुत ख़राब हो जाती थी और बोल्ट भी बहुत तोड़ती थी, लेकिन ये जो 10 बोल्ट वाले जो मशीनें हैं उनमें ये प्रॉब्लम नहीं आता है। ये देखिए अभी व्हील निकालने के बाद ये देखिए यहाँ पे 16 का 2 बोल्ट रहता है, एक नीचे एक ऊपर, ये दोनों बोल्ट हमें निकाल लेना है और उसके बाद इसको यहाँ से हम खोल सकते हैं। ये देखिए यहाँ से थोड़ा स्क्रू ड्राइवर से हमने इसको निकाला है। ये देखिए स्क्रू ड्राइवर मार के इसको थोड़ा जगह बनाया है क्योंकि ये जाम हो चुका था पूरा। ये देखिए अभी ये थोड़ा पीछे आ गया है तो अभी निकल जाएगा। और यहाँ से ऑयल भी आता है तो नीचे बाल्टी रखना है। देखिए हमने बाल्टी रखी थी नीचे ऑयल के लिए। उसके बाद में इसको इस तरह से निकाल लेना है। ये देखिए आप देख सकते हैं इसके अंदर गियर टूटा हुआ है और बेरिंग भी, ये देखिए इसका पूरा जो बेरिंग के जो छर्रे रहते हैं वो पूरे बाहर निकल चुके हैं और इसमें घूम चुका है, इसीलिए इसके सभी गियर टूट चुके हैं। ये देखिए एनुअल रिंग के भी दांते टूट चुके हैं और सभी गियर इसने डैमेज किए हुए हैं। ये देखिए ये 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 सभी गियर डैमेज हो चुके हैं। ये देखिए इसके भी दांते टूटे हैं, सभी गियर के दांते टूटे हुए हैं। ये देखिए ये सन गियर के भी दांते टूट चुके हैं, तो ये अभी हमें सन गियर भी बदलना पड़ेगा और प्लानिटरी गियर भी तीनों हमें नया डालना पड़ेगा और ये एनुअल रिंग भी डालना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों ये अब पहली बार खुल रहा है, तो पहली बार ये बहुत ज़्यादा टाइट रहता है क्योंकि इसमें बोल्ट में थ्रेड लॉकर भी मारा हुआ रहता है और ये टाइट भी ज़्यादा रहते हैं, तो इसकी वजह से इसको थोड़ा ठोक के खोल सकते हैं। ये देखिए ये बहुत टाइट था तो इस तरह से थोड़ा हथौड़ी से ठोक के भी इसको खोल सकते हैं, लेकिन इसको खोलने के लिए हैवी वाली गोटी ही चाहिए। अगर आपके पास रेगुलर वाली गोटी होंगी, इसको 19 की गोटी बैठती है, अगर रेगुलर वाली गोटी होंगी और बहुत बहुत ज़्यादा टाइट है तो गोटी फट जाती है। अपनी रेगुलर गोटी से ये नहीं खुलता है, तो इसके लिए हैवी वाली गोटी चाहिए।
उसके बाद ये देखिए इस तरह से ये सभी बोल्ट लूज करके खोल के निकाल लेना है। इसको आठ बोल्ट दिए हुए रहते हैं उन्नीस के, ये आठों बोल्ट निकाल लेना है। उसके बाद ये कैरियर को बाहर निकालने के लिए ये देखिए यहाँ पे दो बोल्ट का थ्रेड दिए हुए हैं कि यहाँ पे अगर हम बोल्ट लगा के टाइट करते हैं तो ये बाहर निकल जाती है। तो अब ये बोल्ट कहाँ से मिलेंगे, तो ये देखिए दोस्तों, ये जो ब्रैकेट को लगे हुए रहते हैं, जो बूम को लॉक करने के लिए यहाँ पे ब्रैकेट दिया हुआ रहता है, ये बोल्ट वहाँ पे लग जाते हैं, सेम थ्रेड आते हैं। तो यही बोल्ट खोल के आप इस तरह से इसको टाइट करते जाना है तो ये कैरियर को खींच लेगा बाहर की तरफ। ये देखिए इस तरह से इसको टाइट करना है, इसको टाइट करते जाएंगे, कैरियर बाहर आती जाएंगी। इस तरह से इसको टाइट करके निकाल लेना है। ये देखिए ये बाहर आ चुकी है, ये देखिए बहुत बाहर आ चुकी है। इसको इस तरह से टाइट कर लेना है। जब बाहर आ जाए तो ये बोल्ट यहीं पे खोल लेना है, क्योंकि ये थोड़ा टाइट खुलते हैं, बाहर निकालने के बाद में वो फिर बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो इसको यहीं पे खोल भी लेना है बोल्ट को। जब ये बाहर आ जाए तो फिर बोल्ट खोल लेना है। और थोड़ा बाकी रह गया है तो इसको थोड़ा सा छिन्नी से ठोक सकते हैं इस तरह से। जब बाहर आ जाए, थोड़ा ही रह गया हो तो इसको इस तरह से छिन्नी से ठोक के भी निकाल सकते हैं। ये देखिए थोड़ा जाम है तो हमने इसको नीचे से भी एक छिन्नी फंसाया है और ऊपर से दूसरी छिन्नी से इसको ठोक के निकाल रहे हैं। ये देखिए ये बाहर तो आ चुका है, लेकिन एक डावल इसके साथ में आया है बाहर, तो इसकी वजह से ये थोड़ा निकलने में परेशानी कर रहा है। ये देखिए, लेकिन ये निकल गया। अभी हमें इसका पहले लॉक निकाल लेना है। ये देखिए पीछे इसको लॉक दिया हुआ रहता है यहाँ पे एनुअल रिंग और कैरियर को लॉक करने के लिए। ये देखिए यहाँ पे लॉक रहता है, तो ये लॉक को निकाल लेना है। इस तरह से स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए ये लॉक हमारा निकल चुका है। अभी ये कैरियर निकाल लेंगे हम इसमें से, क्योंकि कैरियर इसका अच्छा है, कैरियर हमें यही डालने का है। ये देखिए कैरियर हमारा निकल चुका है। अभी हम ये गेयर निकाल लेंगे। ये देखिए इसके पहले गेयर के ऊपर लॉक लगे हुए रहते हैं, यहाँ पे ये लॉक पहले निकाल लेना है। ये देखिए ऐसे लॉक पकड़ की मदद से हम ये लॉक निकाल सकते हैं। इस तरह से दबा के अच्छे से इसको लॉक निकाल लेना है। ये देखिए लॉक निकल चुका है। इस तरह से तीनों गेयर के लॉक निकाल लेना है। उसके बाद ये देखिए अभी ये जो गेयर इसका बेरिंग पूरा फूट के निकल चुका था, तो सिर्फ इसमें कोन अटका हुआ है। तो ये कोन अटक अटका हुआ है तो इसको इस तरह से पुलर की मदद से भी खींच के निकाल सकते हैं। ये देखिए, लेकिन ये निकल नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा टाइट है। ये देखिए हमने पुलर लगाया है इसको, लेकिन ये खींच लेता है, निकल जाता है इससे, लेकिन इससे निकल नहीं रहा है। नहीं तो इससे निकल जाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टाइट हो चुकी है कोन, इसकी वजह से इससे नहीं निकल रहा है।
ये देखिए इस तरह से पुलर से भी इसको निकाल सकते हैं। अगर पुलर से भी नहीं निकल रहा हो तो फिर क्या कर सकते हैं, तो यही ये भी हम आपको बताएंगे। ये देखिए अभी इससे नहीं निकल रहा है, पुलर से जब ये नहीं निकल रहा है तो इस तरह से ठोक के इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए आगे से उसको पैर दे के दबा के रखना है और टामी से इसे ठोकते जाना है। ये देखिए इस तरह से टामी से अगर हम इसको ठोकते हैं तो ये देखिए निकल जाता है ठोक के। ये देखिए ठोक के ये निकल जाता है। उसके बाद जो गियर लगे हुए हैं वो तो ऐसे इसको उठा के पटकने से भी निकल जाता है। ये देखिए उठा के इसको पटकना है सीधा सीधा, ये देखिए निकल गया। अगर गियर साथ में हो, बेरिंग पूरा साथ में हो, तो इस तरह से उठा के पटकने से भी ये निकल जाता है आसानी से। ये देखिए दूसरा भी गियर हमारा निकल गया, एकदम आसानी से उठा के पटकने से निकल जाता है, बहुत आसानी से निकल जाता है। उसके बाद अभी देखिए इस तरह से ये अभी नया गियर है तो इसमें बेरिंग कैसे बिठाना है ये देख लिए। पहले एक तरफ का लॉक इसमें बिठा देना है, एक ही तरफ का लॉक बिठाना है, एक तरफ का लॉक पहले बिठा देना है। उसके बाद जो ये बेरिंग है, ये बेरिंग देखो ऐसे ओपन आती है, इसको कोन नहीं आता है, गियर के अंदर ही ये बेरिंग चलती है, तो इसको पूरा बाहर नहीं निकालना है। और ये देखिए एक साइड इसका टेपर रहता है भाग, ये देखिए आप देख सकते हैं वीडियो में, ये भाग इसका टेपर है, एक एक साइड ये टेपर रहती है और एक साइड प्लेन रहती है। तो जो भाग टेपर रहता है वो बिठाते वक्त नीचे की साइड बिठाना है। ये देखिए इस तरह से गियर को रख के इसको दबा देना है। देखिए इधर से ये प्लेन है, तो जो प्लेन वाला भाग है वो बिठाते वक्त ऊपर रखना है। ये देखिए उसके बाद ये ऊपर का लॉक लगा लेंगे। ये लॉक को लगाते वक्त इस तरह से स्क्रू ड्राइवर से दबा सकते हैं, स्क्रू ड्राइवर से दबा के इस तरह से बिठा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ये लॉक भी हमारा बैठ चुका है, ये देखिए फिट हो चुका है। इसी तरह से तीनों गियर फिट कर लेना है। ये देखिए ये हमारा तीसरा गियर भी फिट होने में है, ये देखिए हो चुका है, इसका भी लॉक बैठ चुका है। ये देखिए इसके बाद ये याद रखना है जो टेपर वाला भाग है वो नीचे की साइड रहेगा और प्लेन वाला भाग ऊपर की साइड रहेगा। थोड़ा हमने इसका स्पीड बढ़ा दिया था यहाँ पे, लेकिन आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरह से हमने इसको, ये अड़तीस का गोटी है, ये एकदम फिक्स बैठ जाता है इसमें अड़तीस की गोटी, तो उसको रख के हम आसानी से इसको लगा सकते हैं। उसके बाद ये जो ऊपर इसके लॉक है, ये लॉक लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से लॉक लगा लेना है तीनों के भी। ये देखिए लॉक लगा के फिर ये देखिए सनगेर भी हमें बदलना है, तो सनगेर का लॉक निकाल के ये सनगेर हमने निकाल लिया, ये नया वाला सनगेर इसमें डाल दिया और फिर इसको लॉक लगा लेना है। ये देखिए ये लॉक भी अच्छे से बिठा लेना है। ये देखिए लॉक हमारा बैठ चुका है। अभी हम ये कैरियर बिठा लेंगे एनुअल रिंग के अंदर। ये देखिए इसको, इसका मीनिंग मैच करके इसको थोड़ा ऐसे ठोक के बिठा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हल्का हल्का ठोक के बिठा लेना है।
ये देखिए इस तरह से ये बैठ चुका है। अभी इसमें लॉक बिठा लेना है। ये देखिए लॉक अच्छे से बैठा नहीं था तो इसको थोड़ा स्क्रू ड्राइवर से ठोक के हमने लॉक को अच्छे से बिठा लिया इसमें। ये देखिए ये अभी लॉक हमारा बैठ चुका है। ये देखिए आप देख सकते हैं ये लॉक अच्छे से बैठ चुका है। ये देखिए लॉक भी हमारा बैठ चुका है। तो अभी हम इसको फिट कर लेंगे। ये ये एक डावेल इसके अंदर ही थी तो वो डावेल हम मैच करके बाकी सब डावेल के होल मैच करके इसको फिर थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ठोक सकते हैं। ये देखिए डावेल के होल जब मैच हो जाते हैं तो हम इसको थोड़ा इस तरह से ठोक के भी बिठा सकते हैं। थोड़ा अंदर बोल्ट लगना चाहिए वैसा थोड़ा ठोक लेंगे। ये देखिए ठोक के बिठा लिया है, थोड़ा ही बाकी है अभी। ये देखिए इस तरह से ठोक के इसको चिपका लेना है और उसके बाद ये देखिए इस तरह से बोल्ट लगा के इसको टाइट कर लेना है। ये देखिए सभी बोल्ट लगा के टाइट कर लेना है। पहले सामने सामने के दो बोल्ट टाइट कर लेना है, उसके बाद सभी बोल्ट अच्छे से टाइट कर लेना है। ये देखिए इसको भी लूज रखना नहीं है, इसको फुल टाइट मारना है बोल्ट को। ये देखिए पाइप लगा के इसको अच्छे से पूरा टाइट करना है सभी बोल्ट अच्छे से, क्योंकि ये लूज नहीं रहना चाहिए। अगर ये बोल्ट लूज रहेंगे तो बोल्ट भी टूट सकता है, इसीलिए इसको टाइट अच्छे से करना है। उसके बाद अभी ये हम एक्सल बिठा लेंगे। ये देखिए इस तरह से एक्सल को मैच करके ये देखिए चला गया अंदर। लेकिन अभी हमें ड्रम लगाना है तो थोड़ा सा ये देखिए इसको थोड़ा बाहर रखते हैं और बाहर रख के अगर ड्रम लगाते हैं तो बहुत ईजी बैठता है। ये देखिए अभी इसका ओरिंग भी हम बदल लेंगे। इसका ओरिंग भी थोड़ा ख़राब हो चुका था तो अब खोला है तो हम ओरिंग भी इसका नया डाल लेंगे। ये देखिए ये नया ओरिंग हमने इसमें डाल लिया है और इसको थोड़ा थोड़ा एनाबोंड भी लगा लेंगे। नहीं भी लगाया तो कोई फ़र्क नहीं है, ऑयल लीकेज नहीं होता है अगर नया ओरिंग डाला है तो, लेकिन लगा है आपके पास तो लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप जिस तरह से देख रहे हैं एक्सल को थोड़ा पकड़ के रखना है और बाहर ही ड्रम को एक्सल में बिठा लेना है तो बहुत आसानी से बैठ जाता है। बहुत बार ऑपरेटर लोगों को ये बिठाने में दिक्कत आती है, तो इस तरह से बिठाएंगे तो बहुत आसानी से बैठता है। एक्सल को थोड़ा बाहर रखना है, ड्रम बाहर मैच कर लेना है और उसके बाद बिठाना है। उसके बाद ये सोलह के दो बोल्ट रहते हैं इसमें, ये दोनों बोल्ट लगा के इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। ये देखिए ये सोलह सोलह के बोल्ट रहते हैं, ये दोनों बोल्ट लगा के इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। ये दो ही बोल्ट रहते हैं इसमें सोलह के, ये सिर्फ पकड़ के रखने के लिए है, बाकी तो ड्रम पूरा जो दस बोल्ट है इसको दिए हुए उसके दबा के रखता है, टाइट हो जाता है। अभी इसका ऑयल भी बहुत ख़राब हो चुका था तो हमें इसका ऑयल भी बदलना है। ऑयल बहुत ख़राब निकला था इसमें, तो इसका ऑयल भी चेंज करना है। तो ऑयल भी देखिए आप यहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ऑयल भी कैसे चेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से इसका ऑयल निकल जाता है, यहाँ से ऑयल पूरा निकाल लेना है। ये देखिए हमने यहाँ से ऑयल पूरा निकाल लिया है। इधर के जो हमने नया ड्रम फिट किया है उसका तो निकल गया था। ये देखिए दूसरी तरफ का जिधर टायर लगा हुआ था उधर का भी हमने ऑयल निकाल लिया है खोल के। अभी इसको टाइट कर लेंगे। ये देखिए हम हमने जहाँ से ऑयल निकाला था ये ड्रेन प्लग हमारा, इसको पहले टाइट कर लेना है अच्छे से। और ये देखिए यहाँ से ये एलन की बोल्ट खोल के यहाँ से अभी हम इसमें नया ऑयल डाल लेंगे। ये देखिए यहाँ से खोल के ये इस तरह से अगर हम बोतल फंसा लेते हैं तो बहुत आसानी से इसमें ऑयल डालने को बहुत आसानी से ऑयल चला जाता है। ये देखिए बहुत इजी हो जाता है। इस तरह से बोतल अगर हम उसमें फंसा लेते हैं बिस्लेरी की तो बहुत इजी चला जाता है। उसके बाद ये देखिए ऑयल, इसमें 20 लीटर ऑयल बैठता है। हमने पूरा पूरा 20 लीटर ऑयल इसमें डाल दिया है। और ये देखिए ऑयल डालने के बाद ये नट टाइट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से ये बोल्ट अच्छे से टाइट कर लेना है। ये बोल्ट हमारा टाइट हो चुका है। उसके बाद ये देखिए यहाँ से हमने जो वो दोनों बोल्ट खोले थे कैरियर को बाहर निकालने के लिए, ये दोनों बोल्ट यहाँ पे लगा के अच्छे से टाइट भी कर देना है। ये देखिए बोल्ट भी हमारे टाइट हो चुके हैं। अभी हम टायर लगा के इसको फिट कर लेंगे। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिए कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन दबा देना, ताकि रिपेयरिंग के वीडियो हमारे चैनल पे आते ही रहते हैं और सभी तरह के वीडियो यहाँ पे आपको मिलते रहेंगे। तो चलो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।